Hello friends, welcome to SYA Academy. आज इस वीडियो में बात करेंगे हम environmental मूवमेंट्स की, वन और मैनी। इसका मतलब ये क्या है, environment, environmental movement क्या एक ही movement है या ऐसी काफ़ी सारी movements, different different movements all over the world, all over India चल रही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। We have so far looked at the way governments have reacted at the international level to the challenge of environmental degradation. अभी तक दोस्तों हमने देखा कि सरकारें कैसे एक्ट करती हैं। इसका मतलब ये है कि India, China, US, right. But some of the most significant responses to this challenge have come not from the governments, but rather from groups of environmentally conscious volunteers working in different parts of the world. दोस्तों आप रियलाइज करोगे अगर थोड़ा सा डीप जाओगे ना, तो ये सरकारों ने ज़्यादा इनिशिएटिव इसमें लिया नहीं है, ठीक है, environmental मूवमेंट्स के लिए। जैसे इंडिया, चाइना, इन सबने नहीं लिया, यूएस ने, इन सबने नहीं लिया। इनके अंदर जो ग्रुप ऑफ पीपल है जो अफेक्ट हो रहे हैं उन्होंने लिया है कंसर्न, राइट, सबसे ज़्यादा। एग्जाम्पल है चिपको movement भारत में। चिपको movement जो उत्तराखंड में हुआ था, आप उसके बारे में ज़रूर पढ़ेंगे। SYA Academy में चिपको movement का एक मैंने वीडियो भी अपलोड कर रखा है, आप उसको अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना। तो चिपको movement उत्तराखंड में स्टार्ट हुआ है ना। ऐसे ही काफ़ी सारे मूवमेंट्स एनजीओज कर रही हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस कर रही हैं कि हाँ जी आप यहाँ पे पेड़ नहीं काटोगे, राइट। अ, जैसे मेट्रो प्रोजेक्ट्स वगैरह होते हैं या कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं तो उसमें पेड़ वगैरह कटते हैं, तो काफ़ी एनजीओज बोलते हैं कि आप यहाँ पेड़ नहीं काटोगे, कहीं और से आप मेट्रो को ले जाओ, और आपने ऐसा काफ़ी बार देखा होगा। तो उसमें कहने का मतलब ये है कि, कि ऐसे काफ़ी सारे movements group of environmentally conscious volunteer चला रहे हैं। सोशल मीडिया पे इनकी इंस्टाग्राम पे प्रोफाइल्स हैं। Some of them work at the international level, but most of these work at the local level. तो काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस आपको इंटरनेशनल लेवल पे दिखेंगी, परंतु मोस्ट ऑफ, मोस्ट जो है वो लोकल लेवल पर है, जैसे मैंने चिपको का आपको एग्जांपल दिया था। These environmental movements are amongst the most vibrant, diverse and powerful social movements across the globe today. तो एक चीज़ तो हमें क्लियर हो जाती है कि environment movement, environmental movements दोस्तों ऑल ओवर द वर्ल्ड चल रही हैं, काफ़ी सारी अलग-अलग। हाँ, सबका पर्पस सेम है कि environment को सेव करना, लेकिन सबका अलग-अलग तरीके से पर्पस है कि हाँ जी हमें तो यहाँ के ट्री सेव करने हैं, यहाँ के मतलब उत्तराखंड के। फिर कोई कहता है कि हमें अमेज़न फॉरेस्ट को सेव करना है, अ, साउथ अमेरिका में। फिर कोई कहता है कि हमें कोरल रीफ्स बचाने हैं ऑस्ट्रेलिया में। तो सबका अलग-अलग, अ, अलग-अलग आइडिया है, राइट। लेकिन सब environmental, environment को ही सेव करना चाहते हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। It is within the social movements that new forms of political action are born or reinvented.
तो इन्हीं सोशल मूवमेंट्स को, सोशल मूवमेंट्स सोशोलॉजी पे एक आपकी क्लास ट्वेल्थ की NCERT में सोशल मूवमेंट्स अच्छे से पढ़ा रखा है सोशल, सोशोलॉजी के अंदर। मेरी आप अगेन वहाँ पे वीडियोस चेक कर सकते हैं, उसके अंदर environmental movements काफ़ी सारे मूवमेंट्स हैं। सोशल मूवमेंट्स का मतलब ये होता है कि लोगों द्वारा चलाए गए मूवमेंट्स, ठीक है, किसी कॉज के लिए, किसी कॉज के लिए लोग, ग्रुप ऑफ पीपल के द्वारा चलाए गए movements. These movements raise new ideas and long-term visions of what we should do and what we should not do in our individual and collective lives. तो हमें काफ़ी सारे एग्जाम्पल मिलते हैं इन सोशल मूवमेंट से कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जैसे हमें आइडिया मिला कि हमें लोगों को इन्वॉल्व करना चाहिए, कोई भी डिसीजन लेते वक्त लोगों का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज वो ना तो डेवलपमेंट होगा और ना इकोलॉजी सेव होगी, क्योंकि लोग प्रोटेस्ट करते रहेंगे, ठीक है। Here are just a few examples to show that diversity is an important trait of contemporary environmental movements. अभी हम देखेंगे कि नंबर ऑफ मूवमेंट्स जो ऑल ओवर द वर्ल्ड हुए, आप इसके दो तीन एग्जांपल्स राइट, अ, अपने नोट्स में लिख लोगे। और यहाँ पे NCERT भी लिख रही है कि चिपको movement के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक है। The forest movements of the south, south मतलब अगेन सदर्न हेमिस्फीयर के जो देश हैं उनके बारे में, डेवलपिंग नेशंस है जनरली, मैं सा-, साउथ, साउथ का काफ़ी बार बात कर रहा हूँ, ठीक है। मैक्सिको में, चिली में, Brazil, Malaysia, Indonesia, continental Africa, India, सबके अंदर काफ़ी सारा प्रेशर रहा है, है ना। Forest clearing in the third world continues at an alarming rate despite 3 decades of environmental activism. तो आज भी काफ़ी अलार्मिंग रेट पे फॉरेस्ट क्लियर हो रही हैं। इसको आप हमेशा नेगेटिवली मत लो, क्योंकि डेवलपमेंट तो इसके बिना हो नहीं सकता। जैसे अभी निकोबार में एयरपोर्ट बनना है तो फॉरेस्ट तो कट होगी, अदरवाइज एयरपोर्ट तो बनेगा नहीं, क्योंकि वहाँ तो सभी फॉरेस्ट है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है ये निकालना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। जैसे, अ, एयरपोर्ट बनाने की जरूरत ही नहीं है, आप सी प्लेन यूज करो वहाँ पे, ठीक है, ये ऑल्टरनेटिव निकल के आता है, ठीक है। न्यू आइडियाज आते हैं, जैसे हम ये बोल रहे हैं डिस्कस करके, तो यहाँ पे तो आपको ना तो आपका एयरपोर्ट भी बन गया और आपको फॉरेस्ट भी क्लियर नहीं करनी पड़ी, ठीक है। लेकिन इसके थोड़े से नुकसान ये है कि आपका वो सी प्लेन हर कोई चला नहीं सकता, उसकी, अ, वो स्किल डेवलपमेंट होती है। भारत में तो ऑलरेडी सी प्लेन का कोई कॉन्सेप्ट है नहीं, हाँ कुछ ट्राई किया गया था। फिर सेकंड नुकसान ये सी प्लेन में लिमिटेड लोग ही बैठ सकते हैं। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव्स हैं, ये निकल के आते हैं। लेकिन यहाँ कहने का मतलब ये कि फॉरेस्ट जो है वो बहुत ही तेज़ तर-, तरीके से कट हो रही है इन सदर्न हेमिस्फीयर के साउथ के नेशंस में, जो एक बहुत बड़ा कंसर्न है। The destruction of the world's last remaining grand forest has actually increased in the last decade. तो डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि काफ़ी सारी environmental movement चल रही हैं, बहुत तेज़ी से डिस्ट्रक्शन बढ़ता ही जा रहा है और स्पीड बढ़ती जा रही है फॉरेस्ट क्लियर होने की।
और ये बहुत बड़ा कंसर्न है। इसके थोड़े से हम रीजंस देख लेते हैं। एक तो mineral industry, mineral industry is one of the most powerful forms of industry on the planet. एक तो इनकी पॉकेट्स बहुत डीप है, पैसा बहुत है इनके पास, तो ये पैसा देते हैं, सरकारों को भी खरीद लेते हैं और फॉरेस्ट क्लियर हो रही है, ठीक है। A large number of the economies of the South are now, are now being reopened to MNCs through the liberalization of the global economy. तो इकोनॉमी को ओपन किया जा रहा है, वहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनीज MNCs आ रही हैं, वो कह रही हैं कि हमें फॉरेस्ट क्लियर करिए, हमें मिनरल यहाँ से एक्सप्लोर करने हैं, एक्सट्रैक्ट करने हैं, और निकालने हैं, एक्सट्रैक्ट एटसेट्रा एटसेट्रा, अर्बनाइजेशन करना है, एग्रीकल्चर करना है, इंडस्ट्री सेटअप करनी है, तो उसके लिए फॉरेस्ट क्लियर करनी पड़ रही है। The mineral industry extraction of earth, its use of chemicals, its pollution of waterways and land, its clearance of native vegetation, its displacement of communities, amongst other factors, continue to invite criticism and resistance in various parts of the world. तो ये जो मिनरल इंडस्ट्रीज हैं बहुत सारी चीज़ें करती हैं, या जैसे केमिकल का यूज़ करती हैं जिससे फॉरेस्ट ख़राब होती है, वहाँ के फ्लोरा फौना इम्पेक्ट होते हैं, पॉल्यूशन होता है, नेटिव पॉल्यूशन वेजिटेशन को हटा देते हैं, उसके बाद जो वहाँ पे जो लोग रह रहे होते हैं बोलते हैं आप यहाँ से शिफ्ट होके कहीं और माइग्रेट करिए। तो ये सब चीज़ें हैं और इससे काफ़ी सारे क्रिटिसिज्म भी हो रहे हैं। One good example is that of the Philippines, where a vast network of groups and organizations campaigned against the Western Mining Corporation. Western Mining Corporation एक अमेरिका ऑस्ट्रेलिया की मल्टीनेशनल कंपनी थी, उसके अगेंस्ट movement हुआ था फिलीपींस में। इसको अपने नोट्स में लिख लो। ऐसे एग्जाम्पल से आपके आंसर्स थोड़े स्ट्रांग हो जाते हैं क्योंकि डाइवर्स हैं, ऐसे एग्जाम्पल जनरली मिलते नहीं हैं। Much opposition to the company in its own country Australia is based on anti-nuclear sentiments and advocacy for the basic rights of Australian indigenous people. और ये जो कंपनी है इसका क्रिटिसिज्म इसकी ओन कंट्री में भी हो रहा है जहाँ पे न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स काफ़ी सारे चला रहा है वेस्टर्न माइनिंग कॉर्पोरेशन, ठीक है। यहाँ देखिए एक और है example, an entire community erupted in protest against a proposed open cast coal mine project in Fulbari town in the north west district of Dincha, Dinajpur, Bangladesh. Here several dozen women, one among with infant, जैसे आप ये देख रही बच्चे के साथ, are chanting slogans against the proposed coal mine project in 2006। तो ये पूरे के पूरे लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं क्योंकि कोल माइन या मिनरल इंडस्ट्रीज जो होती है ना दोस्तों, ये पूरा पूरा तहस नहस कर देती हैं चीज़ों को, क्योंकि इनके बड़े-बड़े वो निकालने होते हैं, क्लियर करना होता है। अगर वो एक लिमिटेड जगह से भी निकालें तो वो इतना पॉल्यूशन कर जाती हैं कि आप, आपकी इंडस्ट्री वहाँ रह ही नहीं सकती, मतलब आपकी सॉरी आपकी वहाँ पे वेजिटेशन और जो नेचुरल चीज़ें होती हैं वो रह ही नहीं सकती। तो सस्टेनेबल तरीके से आप थोड़ा सा कुछ कुछ किया जा रहा है, पर फिर भी पॉल्यूशन तो होता ही है, डिस्प्लेसमेंट तो होता ही है लोगों का, राइट। आगे चलते हैं। अनदर ग्रुप ऑफ मूवमेंट्स, एक तो हमने मिनरल इंडस्ट्रीज के खिलाफ देख ली मूवमेंट, और सेकंड देखते हैं another group of movements are those involve in struggles against mega dams. All over the world बड़े बड़े डैम बन रहे हैं और लोग परेशान हैं। अगेन डैम जब बनते हैं तो पूरे के पूरे लोगों को माइग्रेट किया जाता है, फॉरेस्ट कट कर दिया जाता है, नेचुरल फोना फ्लोरा को बहुत इम्पैक्ट होता है, अर्थक्वेक भी आते रहते हैं उसके बाद, right. In every country where a mega dam is being built, one is likely to find an environmental movement opposing it. पूरी दुनिया में आपको आ, मिलेगा, क्योंकि किसी को जो एक एंशिएंट टाइम से, एंशिएंट मेडिवल भी नहीं, एंशिएंट टाइम से कोई अगर वहाँ पे रह रहा है, उसको आप बोलो कि हमें तो यहाँ डैम बनाना है, आप यहाँ से जाके कहीं और शिफ्ट हो जाओ, तो उसको बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। Increasing anti-dam movements are pro-river movements for more sustainable and equitable management of river systems and valleys. लोगों को समझ में आने लग गया है कि पहले तो लोग सोचते थे अच्छा जी डैम बन रहा है हमारा, चलो कुछ कुछ फ़ायदा हो रहा है, तो काफ़ी लोग सपोर्ट करते थे, लेकिन डैम्स के काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव्स देखे गए हैं और नेगेटिव्स वो बहुत बड़े बड़े हैं। हाँ, मैं ये पूरी तरीके से डिनाई नहीं कर रहा कि उसके पॉजिटिव्स हैं ही नहीं, पॉजिटिव ज़रूर हैं, लेकिन नेगेटिव्स कुछ ज़्यादा ही बड़े बड़े हैं जो हमारी बेसिक कोर वैल्यूज़ को इम्पैक्ट करते हैं। जैसे आपको घर छोड़ के जाना पड़ा, जैसे आपको अर्थक्वेक, इकोलॉजी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो गई। आ, कुछ होते हैं डिसीजन जो इरिवर्सिबल होते हैं दोस्तों। इरिवर्सिबल का मतलब है कि आपने environment को इतना नुकसान पहुंचा दिया कि जो वो पहले चीज़ें थी वो कभी आ ही नहीं सकती। तो काफ़ी सारे फ्लोरा फौना, फ्लोरा मतलब वेजिटेशन, फौना मतलब एनिमल्स वगैरह, वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद लोगों को भी नुकसान होता है। हाँ, आप उनको पैसा दे दोगे, उनको कहीं और पे घर दे दोगे, पर वो जैसे इंडिपेंडेंट तरीके से अपने जगह पे रहते थे, ओरिजिनल जगह पे, अब वो वैसे नहीं रह पाएंगे। The early 1980s saw the first anti-dam movement launched in the north, namely the campaign to save the Franklin River and its surrounding forest in Australia. इसको अगेन अपने नोट्स में लिख लेना, आपको ये याद रहना चाहिए। फ्रैंकलिन रिवर ऑस्ट्रेलिया में एंटी डैम मूवमेंट स्टार्ट हुई थी और कह सकते हो कि ये फर्स्ट एंटी डैम मूवमेंट थी। नॉर्थ लिखा हुआ है, नॉर्थ मतलब डेवलप्ड नेशंस में। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में आता है, पर वो डेवलप कंट्री है, इसलिए उसको नॉर्थ की कैटेगरी में डाला गया है। This was a wilderness and forest campaigns as well as anti dam campaign. Wilderness का मतलब है कि वहाँ पे कोई सिर्फ वाइल्ड है, मतलब फ्लोरा फौना है, कोई इंसान नहीं रहता, ठीक है। और फॉरेस्ट कैंपेन थी, एंटी डैम कैंपेन भी थी कि हमें अपनी फॉरेस्ट को बचा के रखना है। At present there has been a spurt in mega dam building in the south, from Turkey to Thailand to South Africa, from Indonesia to China. हर जगह आपको बड़े बड़े डैम दिखते हैं। चाइना तो इतने डैम बना रहा है कि ब्रह्मपुत्रा का कोर्स ही इम्पैक्ट कर दे रहा है, वहाँ पे पानी पता नहीं क्या होगा कि किसी को नहीं पता। और हम सब ने देखा है कि फ्लड्स वगैरह भी आते रहते हैं, सूखा बढ़ जाता है।
India has had some of the leading anti dam pro river movements, India में भी हुए हैं। नर्मदा बचाओ आंदोलन इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। It is significant to note that in anti-dam and envi-, other environmental movements in India, most important shared idea is non-violence. तो इसको आप नोट्स में लिख लो कि सब मूवमेंट्स नॉन वायलेंट होते हैं, सब गांधीयन फिलोसफी को फॉलो करते हैं और काफ़ी ज़्यादा ये सक्सेसफुल भी रहे हैं। क्योंकि दोस्तों जब आप नॉन वायलेंस आराम से बैठे हुए हो, प्रोटेस्ट कर रहे हो एक डेमोक्रेसी में, तो आपको रिजल्ट्स मिलते ही हैं। अब तो ये भी रियलाइज़ किया गया है कि नॉन डेमोक्रेसी में भी अगर आप ऐसे करो तो आपको रिजल्ट्स दिखते हैं। हाँ, जब आप वायलेंट हो जाते हो तो सरकार के पास ऑप्शन हो जाता है, हाँ जी अटैक करो, भगाओ लोगों को। जब आप नॉन वायलेंट हो, कुछ लॉ ही ब्रेक नहीं कर रहे, एक जगह पे बैठे हुए हो, तो सरकार भी कुछ नहीं कर सकती, राइट। Next Video में हम ज-, अ, रिसोर्स जियो, जियो पॉलिटिक्स देखेंगे और अपने चैप्टर को ख़त्म करेंगे। Thank you.